अगर आपने अपने Aadhar card में कोई भी अपडेट करवाया है, करेक्शन करवाया है, जैसे कि name, date of birth, gender, address या फिर मोबाइल नंबर लिंक किया है, अपडेट किया है, या फिर किसी भी तरीके का बायोमेट्रिक अपडेट करवाया है, फ़ोटो चेंज करवाई है और कुछ दिनों के बाद में जब आप पोर्टल पे जा कर के आप अपने Aadhar card update का स्टेटस चेक करते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का मैसेज शो करता है। कुछ दिनों के बाद में जब आप दोबारा से अपना स्टेटस चेक करते हैं तो ये मैसेज आपको कंटिन्यू शो करता रहता है। काफ़ी लोगों को एक महीने, दो महीने, तीन महीने के बाद में भी यही मैसेज शो करता है। उनको अपने आधार अपडेट का स्टेटस नहीं पता चल पाता है और ना ही उनके Aadhar card में कोई भी अपडेट हो पाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने Aadhar card में कोई भी अपडेट करवाया है, स्टेटस चेक करने पे आपको इस तरीके का मैसेज शो कर रहा है, तो आखिर इसका मेन रीज़न क्या है, क्या वजह है जिसकी वजह से ये मैसेज आपको शो करता है, इसका मतलब क्या है और साथ ही साथ इसका सोल्यूशन आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन को ऑल पे दबाकर सेट कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले तो आपको माई आधार पोर्टल पे आना होगा। यहाँ पे आने के बाद में आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है check enrolment and update status. आपने नया Aadhar card बनाया हो या फिर Aadhar card में कोई भी किसी भी तरीके का करेक्शन करवाया हो तो यहाँ से आप उसका स्टेटस पता कर सकते हैं। इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप नेक्स्ट पेज में आ जाएंगे, जिसमें इस वाले कॉलम में आपको अपनी एनरोलमेंट आईडी, एसआरएन नंबर या फिर यूआरएन नंबर जो भी आपके पास में अवेलेबल हो फिल करना है। अगर आप यहाँ पे एनरोलमेंट आईडी फिल करते हैं तो यहाँ पे आपको एनरोलमेंट आईडी डायरेक्टली फिल करनी है। उसके बाद में आपको जो स्लिप मिली होगी उस पर एक डेट मेंशन होती है, वो डेट आपको रिवर्स करके लिखनी है। यहाँ पे आपको बताया गया कि किस तरीके से आपको ये एनरोलमेंट आईडी लिखनी होगी। उसके बाद में यहीं पे आपको अपना टाइम भी लिखना है, जो कि आपको जैसा टाइम आपकी स्लिप पे दिया गया है वैसे ही यहाँ पे मेंशन कर देना है। तो जब तीनों चीज़ें यहाँ पे आप लिख देंगे, एनरोलमेंट आईडी, डेट और टाइम, तो इस तरीके से यहाँ पे आपकी 28 डिजिट की एनरोलमेंट आईडी बन जाती है। वो यहाँ पे आपको एंटर करनी है। जो कैप्चा आपको दिया गया है कैप्चा फिल करना है और यहाँ पे सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो आपको जो अपने Aadhar card का स्टेटस है वो यहाँ पे इस मैसेज के रूप में देखने को मिलेगा, जिसमें इस मैसेज में आपको बताया गया है we are experiencing a delay in processing your request, यानी जो आपने रिक्वेस्ट डाली है आधार अपडेट करने के लिए उसमें कुछ यहाँ पे डिले हो रहा है प्रोसेसिंग करने में, और जब इस इशू को हमारी तरफ से रिसॉल्व कर दिया जाएगा तो इस संबंध में आपको जो है जानकारी स्टेटस के माध्यम से मिल जाएगी। यही आपको इस मैसेज में बताया गया है। काफ़ी लोगों को यही दिक्कत आती है, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने बाद में भी जब आप स्टेटस चेक करते हैं तो आपको कंटिन्यू इसी तरीके का मैसेज शो करता रहता है। तो इस मैसेज को शो करने के पीछे काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं, जिसमें जो आपका डाटा है वो ठीक तरीके से प्रोसेस नहीं हो पा रहा है, जिसके टेक्निकल रीज़न भी हो सकते हैं। हो सकता है सर्वर में कुछ प्रॉब्लम हो, सर्वर एरर हो या फिर नेटवर्क का इशू हो।
तो भी आपको इस तरीके का मैसेज शो कर सकता है। या फिर मान लीजिए आपने कोई भी बायोमेट्रिक अपडेट करवाया तो वहाँ पे जो आपने फिंगरप्रिंट दिए हैं, या फिर आपने अगर फ़ोटो अपडेट करवाई है तो जो फ़ोटो वहाँ पे हो सकता है ठीक तरीके से ऑपरेटर से अपलोड ना हुई हो, इस वजह से यहाँ पे आपको इस तरीके का मैसेज शो कर सकता है। और भी इसके काफ़ी सारे रीज़न हो सकते हैं, कोई एक रीज़न हो ऐसा यहाँ पे ज़रूरी नहीं है। या फिर अपने Aadhar card में कोई भी अपडेट करवाया है और वहाँ पे जो आपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स दिए हैं उसमें अगर किसी तरह का कोई मिसमैच है या फिर दिक्कत है तो भी आपको इस तरह का मैसेज देखने को मिल सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको ये इशू आ रहा है, इस तरह का मैसेज आपको दिखाई दे रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे इस मैसेज में ही आपको बताया गया है कि इस प्रॉब्लम को जैसे रिसॉल्व कर दिया जाएगा तो आपकी जो रिक्वेस्ट है यहाँ पे प्रोसेस हो जाएगी और आपके Aadhar card में अपडेट हो जाएगा। फिर आपको ये मैसेज शो नहीं करेगा, आपको जो आपके आधार अपडेट का रियल स्टेटस है वो यहाँ पे शो करने लगेगा। तो यू I D I भी आपको कहता है कि कम से कम आपको 90 दिन का वेट करना चाहिए जब भी आप अपने Aadhar card में कोई भी अपडेट करते हैं। 90 दिन के अंदर यहाँ पे आपके Aadhar card में करेक्शन, अपडेट या फिर एनरोलमेंट अगर आपने कराया है तो वो कर दिया जाता है। फिर भी आपको 2 महीने 3 महीने से ज़्यादा समय हो चुका है तो यहाँ पे आप एक कंप्लेंट भी रजिस्टर कर सकते हैं। कंप्लेंट को रजिस्टर करने के लिए यहाँ पे आपको ऊपर जाना होगा, डैशबोर्ड के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप वापस से होम पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपको एक ऑप्शन मिलेगा फाइल एक कंप्लेंट, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद में यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, आपके सामने नेक्स्ट पेज कुछ इस तरीके से आ जाता है। यहाँ पे आपको अपना नेम एंटर करना है, यानी जिस भी व्यक्ति ने अपने Aadhar card में अपडेट करवाया है और उसको उस तरीके का मैसेज देखने को मिल रहा है स्टेटस चेक करने पे, उसका फुल नेम Aadhar card में जो भी दिया गया है वही नेम यहाँ पे एंटर करना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी देना चाहें तो दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से अपनी स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में ये जो दो कॉलम दिए गए हैं यही सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है कि आप कंप्लेंट किसके लिए कर रहे हैं, खुद के लिए या फिर किसी अन्य के लिए। तो यहाँ पे आपको दोनों में से एक ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, तो हम यहाँ पे सेल्फ के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे आपको अपनी कंप्लेंट टाइप को सिलेक्ट करना होगा। इसके लिए आपको ड्रॉप डाउन मेनू को ओपन करना है। यहाँ पे देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। तो हमारा ये जो इशू है वो अपडेट रिलेटेड है, तो यहाँ पे लास्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद में आपको कैटेगरी टाइप को सिलेक्ट कर लेना है, जिसमें यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो हम यहाँ पे इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, status for update request in process for more than thirty days. इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे नीचे आपको एनरोलमेंट आईडी, एसआरएन नंबर या फिर यूआरएन नंबर जो भी आपके पास में अवेलेबल हो वो यहाँ पे आपको एंटर कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाता है, जिसमें आपका जो भी स्क्रीनशॉट है, जब भी आप यहाँ पे स्टेटस चेक कर रहे हैं तो उसका जो स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पे आप अपलोड कर सकते हैं।
अपलोड करने के बाद में यहाँ पे नीचे आपको एक बॉक्स देखने को मिल जाता है। इस बॉक्स में आपको अपना U R N number, enrolment ID या फिर एस आर एन नंबर जो भी आपके पास में अवेलेबल हो वो यहाँ पे आपको मेंशन करना है। और आपको स्टेटस चेक करने में क्या दिक्कत आ रही है, क्या इशू आ रहा है, वो यहाँ पे आपको ठीक से टाइप करके लिख देना है। जो भी आपकी प्रॉब्लम हो आप टाइप करके लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना होगा। यहाँ पे आपको कैप्चा फिल करना है और कैप्चा फिल करने के बाद में यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे तो आपकी जो कंप्लेंट है यहाँ पे सक्सेसफुली रजिस्टर हो जाएगी। उसके बाद में आपको एक कंप्लेंट नंबर या फिर एस आर एन नंबर मिल जाएगा, उसको आपको अपने पास में संभाल के रखना होगा। उसकी मदद से आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, जो भी आपने कंप्लेंट रजिस्टर की है उसका स्टेटस क्या है। स्टेटस चेक करने के लिए होम पेज पे आएंगे, यहाँ पे आपको चेक कंप्लेंट स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे जो भी आपका कंप्लेंट नंबर होगा वो यहाँ पे आपको फिल करना है, कैप्चा फिल करना है और सबमिट कर देना है। तो जो भी आपका स्टेटस होगा वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपने भी अपने Aadhar card में कोई भी अपडेट कराया है, करेक्शन कराया है, चाहे डेमोग्राफिक अपडेट करवाया हो या फिर बायोमेट्रिक अपडेट करवाया हो, फ़ोटो चेंज की हो, मोबाइल नंबर लिंक किया हो, कुछ भी अपडेट करवाया हो, तो आपको अगर स्टेटस चेक करने पे डिले का मैसेज शो कर रहा है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको पहले तो कुछ दिन वेट करना चाहिए। आपको कम से कम साठ से नब्बे दिन का वेट करना चाहिए, यानी लगभग तीन महीने का समय हो जाता है। अगर उसके बाद में भी आपको कंटिन्यू इसी तरीके का मैसेज शो करता है तो फिर आपको एक कंप्लेंट को यहाँ पे रजिस्टर कर देना चाहिए, जिसकी मदद से आपकी जो क्वारीज़ है वो यू आई डी ए की तरफ से चेक की जाएगी, उसे सॉल्व कर दिया जाएगा। और अगर फिर भी आपकी क्वारीज सॉल्व नहीं होती है, मान लीजिए पाँच महीने, छः महीने, एक साल का समय कई लोगों को हो जाता है, तो ऐसे में फिर आपको दोबारा से अपने Aadhar card में अपडेट करने के लिए रिक्वेस्ट डालनी चाहिए। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी है कि ये मैसेज आपको क्यों शो करता है, इसकी वजह क्या-क्या हो सकती है, साथ ही साथ इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ में शेयर कीजिए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जाके आप लिख सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे मिलूंगा एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।